हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। Sona Ki Rasoi में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो एक बार फिर हम आपके लिए लेके आ गए हैं Gujarat की बहुत ही फेमस ऑथेंटिक sweets, जिसे हम Gol papdi, Gur papdi या sukhdi के भी नाम से जानते हैं, जो खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट होती है और healthy भी बहुत होती है। तो चलिए फटाफट से इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए हमने सबसे पहले ले ली है कढ़ाई और उसमें हमने एक कप घी डाल दिया है। पूरा हमें देसी घी ही चाहिए, तो देसी घी से इस मिठाई का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब हमने लिया है गेहूं का आटा। गेहूं का दो कप हमने आटा लिया है और ये आटा अब दो कप जो आटा हमने लिया था उसे भी हम इस घी में डाल के और अच्छे से भूनेंगे। तो आप कोशिश करें कि आप थोड़ा सा आटा जो लें वो थोड़ा सा मोटा हो, जैसे पिसते हैं ना तो वो थोड़ा सा मोटा ही हो, और अगर वो नहीं है तो आप उसे बिल्कुल भी चालें नहीं, आप ऐसे ही उसे यूज़ करें इस sweets के लिए, तो वो बहुत ही अच्छा उसका टेक्सचर और बनने में भी बहुत अच्छी आएगी। तो बस देखिए इसे हमें भूनना है। लगभग इस प्रोसेस में इसे भूनने में हमें पंद्रह मिनट, दस से पंद्रह मिनट पूरे लगते हैं। और ये देखिए ये पूरा घी रिलीज़ कर चुका है और इसका कलर भी देखिए आटे का कितना बढ़िया चेंज हो गया है। और अब इसी स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच gond पाउडर। gond हमने ली थी, उसे हमने मिक्सी में हल्का सा चला लिया था, उसका फाइन पाउडर बना लिया था, और वो दो चम्मच gond हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मूंगफली का पाउडर। हमने मूंगफली को भून के इसे अच्छे से पीस लिया था। एक चौथाई कप हम इसमें डाल देंगे और एक चौथाई कप ही हम इसमें डाल देंगे नारियल का भूरा डेसिकेटेड कोकोनट, और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर आप फ्रेश ही यूज़ करें। तो इन सब चीज़ों को हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। और आप जानते ही हैं कि ये सारी चीज़ें कितनी हेल्थ के लिए अच्छी होती हैं। मूंगफली भी और gond भी कमर दर्द के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो अब इन सब चीज़ों को हमने अच्छे से कर लिया है मिक्स और गैस को हमने कर दिया है बंद। और उसके बाद दो मिनट के लगभग हम इसे थोड़ा सा हल्का सा चलाते हुए इसे हल्का सा ठंडा कर लेंगे। पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है, सिर्फ दो मिनट के लिए हम इसे कर लेंगे ठंडा, जिससे इसका जो हाई टेम्परेचर है ना वो थोड़ा सा डाउन हो जाए, बस इतना ही। और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये ग्रेटेड किया हुआ गुड़। गुड़ आप जो घर का होता है या मार्केट का जो भी आपके पास अवेलेबल है, हमारे पास घर का गुड़ था, ये हमने ग्रेट करके ले लिया है। अगर आप ग्रेट नहीं तो थोड़ा सा आप इसे चाकू से कट कर लें, आपको जैसे सुविधा लगे। तो अगर ये एकदम फाइन रहेगा ना तो इसे मिक्स होने में भी बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा।
तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा और अगर आप पूरे तरीके से इसे गर्म में डाल देंगे तो ये मिठाई काफ़ी हार्ड हो जाएगी और खाने में भी बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। तो ये देखिए हमने गुड़ को कर लिया है मिक्स और अब हमने ली है एक थाली जिसे हमने घी से अच्छे से ग्रीस कर लिया है और ये सारा मिक्स हम इसमें थाली में पूरा डाल देंगे। तो ये देखिए हमने पूरा मिक्स इसमें डाल दिया है अच्छे से। और अब हमने लिया है आलू जो मैश करते हैं ना, बस वही वाला, ये जो लकड़ी वाला होता है, इससे ही हम इसे अच्छे से प्रेस करते हुए इसे barfi के शेप में हम इसे जमा देंगे। तो ये देखिए हमने बराबर से इसे पूरा अच्छे से प्रेस करते हुए इसको सेट कर दिया है। और अब हम इसमें चाकू से कट का निशान लगा देंगे। निशान के हल्का हल्का सा हम इसे कट करके इसको शेप दे लेंगे। ये देखिए, आप शेप जो भी अपने हिसाब से रखना चाहें रख सकते हैं। चाहे आप इसे आ, कहते हैं ना वो काजू कतली वाला शेप देना चाहें या स्क्वायर शेप देना चाहें या इसके ladoo भी आप चाहें तो आप ladoo भी इसके बना सकते हैं। तो बस इसे हमने कट करके आधे घंटे के लिए इसे नॉर्मल टेम्परेचर पे इसे बस सेट होने के लिए आप रख दें। और फिर से हल्का सा चाकू से इसे हम कट कर लेंगे, जो हमने लाइन बनाई थी ना, बस। और ये देखिए हमारी sukhdi बनके तैयार है, कितनी बढ़िया और कितने बढ़िया से पीसेस इसके अच्छे से एकदम निकल रहे हैं। और यकीन मानिए बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। और जिन जो दादी बाबा हमारे होते हैं ना, जिनके दांत नहीं होते हैं, वो बहुत हार्ड मिठाई कोई वैसी होती है तो वो खा नहीं पाते हैं। तो ये बिना दांत वालों के लिए भी ये मिठाई परफेक्ट है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली। तो ये देखिए हम आपको अभी इसके इसे तोड़ के भी दिखाएंगे कि ये कितनी सॉफ्ट है और बहुत अच्छी बनी है ये barfi. शेप देना तो आपके ऊपर है कि आप इसे ladoo बना सकते हैं, barfi बना सकते हैं, आप जैसा भी शेप देना चाहें आप बना सकते हैं। तो ये देखिए हम आपको इसे तोड़ के दिखाते हैं कि ये कितनी सॉफ्ट है। ये देखिए, तो है ना, इसे दादी बाबा भी आराम से बिना दांत वाले भी खा लेंगे और बच्चे भी खा लेंगे, बड़े भी खा लेंगे, सभी इसे बहुत पसंद से खाएंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी लगी और ये बहुत ही कम सामान में और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हुई है। तो I hope आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी न्यू न्यू रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।